हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Krishi Kranti के इस यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ICAR UG की सीट मैट्रिक्स के बारे में। सभी कोर्सेज़ की सीटें हम देखेंगे यूनिवर्सिटी वाइज और लास्ट ईयर से कंपेयर करेंगे कि कितनी सीटें किस कोर्स में बढ़ी हैं और कितनी सीटें कम हुई हैं। जितनी भी स्टेट एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटीज़ आपको मिलेंगी वहाँ पे कहीं पे भी आपको ओबीसी की या फिर ईडब्ल्यूएस की सीटें नहीं मिलेंगी। ये केवल आपको मिलेंगी जो सेंट्रल के इंस्टीट्यूट है वहाँ पे। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये 15% ऑल इंडिया सीट्स हैं, इसमें ओबीसी का और ईडब्ल्यूएस का अभी तक रिजर्वेशन नहीं है। ये रिजर्वेशन आपको केवल सेंट्रल के इंस्टीट्यूट्स में मिल जाएगा, जैसे सेंट्रल एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी। इसका बिल्कुल भी मतलब नहीं है कि ओबीसी वाला केवल ओबीसी की सीट ले सकता है। ओबीसी वाला अनरिजर्व की भी सीट ले सकता है और ईडब्ल्यूएस वाला भी अनरिजर्व की सीट ले सकता है। जनरल, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी के लिए आपकी ओवरऑल रैंक से यूआर की सीटें अलॉट कर दी जाती हैं, तो उसका टेंशन आपको नहीं लेना है। स्टार्ट करें हम, आनंद में आपकी टोटल 20 सीटें हैं। आचार्य एनजी रंगा में इस बार थोड़ी सी सीटें बढ़ गई हैं, 86 आपकी सीटें हो गई हैं। जोरहट में 31, बीएचयू में 23, मणिपुर में 17 सीट्स, कानपुर में आपकी 18 सीट, पूसा समस्तीपुर बिहार में 90 सीटें, इसके बाद जीबी पंत में 39 सीटें, जूनागढ़ में आपकी 30 सीटें, उदयपुर में आपकी 13 सीटें, नागालैंड में आपकी 10 सीटें, ओडिशा में आपकी 56 सीटें, पंजाब में आपकी 14 सीटें हैं और हैदराबाद में इस बार 16 सीटें ज़्यादा बढ़ के हो गई हैं, 56। झांसी में भी 5 सीटें बढ़ी हैं और ये हो गई हैं 59। आरवीएस के we Gwalior में देखें तो 33 सीट्स हैं, जोबनेर में 18 सीट, बीकानेर में 12 सीट, जेएनकेवीवी की जो 45 सीटें बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर की पहले यहाँ से मिलती थी, इस साल इसको ऐड नहीं किया गया है, एक्रेडिटेशन का इशू इसमें हो सकता है। इसी तरह से आप देखेंगे तो बीसीकेवी का भी सीट मैट्रिक्स आपको इसमें नहीं मिलेगा बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर के लिए, इसमें भी एक्रेडिटेशन का इशू हो सकता है। अगर ICAR counselling की चॉइस लिस्ट में जेएनकेवी और बीसीकेवी अवेलेबल नहीं होते हैं तो इसका मतलब कि ICAR counselling से इस साल यहाँ पे एडमिशन नहीं होंगे। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं श्रीनगर की, तो 12 सीटें हैं। फिर उसके बाद मेरठ में आपकी 18 सीटें हैं। फिर उसके बाद शिवमोगा में आपकी 17 सीटें हैं, इस यूनिवर्सिटी का नामकरण किया गया है नया। इसके बाद यूएस बेंगलोर में 84 सीटें हैं, नवसारी में 40 सीटें हैं, जम्मू में आपकी 18 सीटें हैं। Then उसके बाद यूएस धारवाड़ में टोटल आपकी सीटें हैं 59, बांदा में आपकी सीटें हैं 18, हिसार में आपकी 25, टीएनयू में 12 सीटें इस बार बढ़ गई हैं तो ये हो गई हैं 87, पालमपुर में 18 सीट हैं, परभनी में 81 सीट्स हैं, यूबीकेवी में 10 सीट्स हैं, पीडीकेवी अकोला में 45 सीट हैं, एयू जोधपुर में 14 सीट्स हैं, आईजीकेवी में 19 सीट्स और ऐड हो चुकी हैं, मतलब किसी ना किसी कॉलेज को एक्रेडिटेशन यहाँ पे मिला है और 100 सीटें केवल इस यूनिवर्सिटी के अंदर आ जाती हैं। दापोली में 19 सीट्स हो जाती हैं, पाली शिक्षा भवन में 10 सीटें, अयोध्या में आपकी 23 सीटें, और यूएस रायचूर में 38 सीटें। इस तरह से आप देखेंगे टोटल सीटें कितनी है बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर में, तो ये हो जाएंगी 1493, 54 सीटें लास्ट ईयर से कम है 2020 से। बीएससी ऑनर्स हॉर्टिकल्चर में देखेंगे तो पूसा में 20 सीटें बढ़ गई हैं, तो इस तरह से टोटल सीटें वहाँ पे 50 हो गई हैं। हॉर्टिकल्चर के लिए आप सीट मैट्रिक्स देख सकते हैं। इसके बाद वाईएसआर हॉर्टिकल्चरल यूनिवर्सिटी में 30 सीट्स हैं, झांसी में भी आपकी 30 सीट्स मिल जाएंगी। इसके बाद हैदराबाद में भी आपको 30 सीट्स मिलेंगी। बागलकोट में आपको सबसे ज़्यादा 68 सीट्स मिलेंगी, यहाँ पे और भी इसके कैंपस है। बांदा में आपको 18 सीट्स और टीएनयू में 22 सीट्स मिल जाती हैं। 2020 में जो आपकी सीटें हुआ करती थी तीन सौ चौरानवे, फाइनली वो बढ़ के हो चुकी हैं 411, क्योंकि पूसा में भी सीटें ऐड हुई हैं। बीएससी फॉरेस्ट्री की बात करें तो सीधे यहाँ पे 30 सीट्स ऐड हो चुकी हैं, क्योंकि ये नया कॉलेज आपका पूसा बिहार का ऐड हुआ है। वाईएसपी सोलन में 13 सीट अवेलेबल है और झांसी में आपकी 30 सीट अवेलेबल है। इस तरह से टोटल हम देखें तो पहले सीटें ये हुआ करती थी बीएससी फॉरेस्ट्री में 113, लेकिन अभी ये बढ़ के हो चुकी हैं 136, क्योंकि यहाँ पे पूसा वाला कॉलेज भी ऐड हो चुका है। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं बीएफएससी का। तो बीएफएससी में आरपीसीयू में 40 सीटें हैं। फिर उसके बाद आपको सीटें मिलेंगी तमिलनाडु फिशरी यूनिवर्सिटी 12 सीटें, माफसू में भी आपको 10, कामधेनु यूनिवर्सिटी में भी 10 सीटें मिलेंगी। बीएफएससी में पहले सीटें हुआ करती थी 140, अब ये बढ़ के हो चुकी हैं 141। BSc honours in community science में देखेंगे तो ज़्यादा सीटें आपको पूसा में मिल जाएंगी। उसके बाद जीबी पंत में 21 सीट्स हैं, हिसार हरियाणा में 17 सीट्स हैं। इस तरह से टोटल सीटें आपकी हो जाएंगी 138, जो कि पहले 136 थी, यानी दो सीटें यहाँ पे बढ़ी हैं। बीएससी ऑनर्स सेरीकल्चर में देखें तो टोटल 13 सीट्स आपको मिल जाएंगी। ये कोर्स आपको श्रीनगर, बेंगलुरु और तमिलनाडु में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग, जिसमें केवल ऐसे स्टूडेंट्स एलिजिबल हैं जिन्होंने अपना ICAR एग्जामिनेशन फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथमेटिक्स से दिया हो। बीटेक एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग की बात करें तो आनंद में आपकी टोटल 7 सीटें हैं। गुंटूर आंध्र प्रदेश में टोटल 11 सीटें हैं। सेंट्रल एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी इम्फाल में सीएयू इम्फाल में 9 सीटें हैं। पूसा में आपकी 40 सीटें हैं। जीबी पंत में 9 सीटें हैं। जूनागढ़ में 13, पीयूएटी में 8, उड़ीसा में 10, पंजाब में 12, हैदराबाद में आपकी 6 सीटें हैं। श्रीनगर में आपकी 3 सीटें, यूएस बेंगलोर में आपकी 11 सीटें हैं। हिसार में आपकी 6 सीटें, राहुरी में आपकी 10 सीटें और टीएनयू में भी आपकी 10 सीटें अवेलेबल हैं। परभनी महाराष्ट्र में आपकी 10 सीटें, अकोला में भी आपकी 8 सीटें, आईजीकेवी में भी आपकी 20 सीटें हैं, ढापोली में 10 सीटें और रायचूर में भी 10 सीटें। इस तरह से टोटल आपकी सीट मैट्रिक्स हो जाएगी 230। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं बीटेक डेयरी टेक्नोलॉजी की। तो छत्तीसगढ़ दुर्ग में जो यूनिवर्सिटी है उसमें 9 सीटें हैं। वायनाड केरला की जो वेटनरी यूनिवर्सिटी है इसमें 6 सीटें हैं। वेस्ट बंगाल की फिशरी और एनिमल हस्बेंड्री इसमें 7 सीटें हैं। एनडीआरआई में आपकी टोटल 36 सीटें हैं। वेंकटेश्वरा तिरुपति में आपकी 4 सीटें हैं।
लुधियाना में आपकी सात सीटें, माफसू नागपुर में आपकी दस सीटें हैं और हैदराबाद राजेंद्र नगर में जो आपकी वेटनरी की यूनिवर्सिटी है उसमें छः सीटें, बीदर में आपकी पाँच सीटें और कामधेनु यूनिवर्सिटी जो नई है गुजरात में सिचुएटेड है इसमें आपकी दस सीटें अवेलेबल है। इस तरह से टोटल आपकी सीट हो जाएगी हंड्रेड। बीटेक फूड टेक्नोलॉजी की बात करें तो यहाँ पे भी आपको डॉक्टर आरपीसीयू की एंट्री मिल जाएगी, थर्टी सीटें इसमें डायरेक्टली ऐड हो चुकी हैं। आनंद में सात सीटें हैं, तीन सीटें आपकी सीयू में, हैदराबाद में आपकी छः सीटें, बेंगलुरु में ग्यारह, कर्नाटका में पाँच और परभनी में आपकी दस। इस तरह से टोटल आपकी सेवेंटी टू सीट्स हो जाती हैं। लास्ट में हम बात करें बीटेक बायोटेक्नोलॉजी की तो यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं है, जितनी सीटें दो हज़ार बीस के लिए हमने देखी थी उतनी सीटें यहाँ पे अवेलेबल हैं। यहाँ पे अगर आप कंपेयर करेंगे दो हज़ार बीस और दो हज़ार इक्कीस में ICAR UG की सीट मैट्रिक्स में तो केवल चार सीटें ही बढ़ी हैं और उसमें भी आपको जो डॉक्टर आरपीसीयू की सीटें हैं वही बढ़ी हैं, तो मोस्टली आपकी जो ईडब्ल्यूएस की सीटें हैं वो थोड़ी सी बढ़ गई हैं और आपकी ओबीसी की सीटें हैं वो थोड़ी सी बढ़ चुकी हैं। यहाँ पे सबसे ज़्यादा इफेक्ट पड़ने वाला है बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर के कट ऑफ में, क्योंकि पचास सीटें लगभग आपकी पाँच सौ से छः सौ रैंकिंग को ऊपर नीचे कर सकती हैं। तो अगर आपको वही यूनिवर्सिटी किसी पर्टिकुलर रैंक पे मिली हो तो उस पर आप पाँच सौ और माइनस कर सकते हैं, तब जाके आपको जो एक्चुअल इस साल के लिए यूनिवर्सिटी है दो हज़ार इक्कीस के लिए तब मिल पाएगी। ये लॉजिकली आप देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, थोड़ा सा इसमें विचार ज़रूर करिएगा। लास्ट ईयर का जो हमने वीडियो देखा था आईसीआर रैंक वर्सेस कॉलेज का, तो उसमें करीब पाँच सौ रैंकिंग का इफेक्ट पड़ने वाला है और ये चीज़ें आपको लास्ट तक में समझ में आ जाएंगी। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आईसीआर की सीट मैट्रिक्स का एनालिसिस आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों तक इस वीडियो को शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें ऐसे ही नए वीडियोस के लिए और काउंसलिंग की नई नई अपडेट्स के लिए। मिलता हूं मैं आपको किसी नए वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, देखते रहें Krishi Kranti यूट्यूब चैनल सचित आनंद के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।